आखिरकर क्या कारण है कि aircraft carrier पर रहना बहती मुस्किल होता है जबके एक aircraft carrier समंदर में घूमता फिरता पूरा पूरा सेहर होता है जिसमें कोई सेहर की तरह सबी सुभीधाईं मौजूथ होते हैं लेकिन aircraft carrier का crew सायाधी carrier को अपना सेहर या घर जिससे देखता हो, किसी भी एरक्राप्ट कारियर का लेयाउट और डिजाइन भूल भूले या जिसे होता है, जिसमाद 6 क्रिव मेंबर एक ही बेडरूम से एर करते हैं, अगर आप कभी एक एरक्राप्ट कारियर पे रहना चाते हो, तो सायाधी आप कभी आसमान देख पाऊगे, फ्लाइट डेक का हैंगर एरिया बेहती खतनाक और बीजी होते हैं, जहां के बल मुठी भर सेलर्स तक ही इसका पहुच है, क्रिव को सॉनलाइट देखे भी ना सब तहा तक हो सकते हैं, जिसके चलते उन्हें अकसर भीटामिन D की गोलिया दिया जाता है, और वह चाकर भी आप कॉल या वाइफे के जरिये किसी के साथ कॉनलेक्ट नहीं हो सकते, जिसके चलते परिबार और दोस्तों के साथ संपर करना बेहती मुश्किल होता है, और मैं आपको बता दू, एयर्टाप कैरियर कभी भी अकेले नहीं तैरता, उसके साथ उसका पुरा फ्री मौजूद होता है